आज हम बात करेंगे सखलेंस के बारे में तो वीडियो को देखते रही है आज हम देखते रही है हम बात करेंगे सखलेंस के बार पर बात के बात करेंगे साधी नहीं नहीं है और आफ के सकिन फायदा गाणते है नहीं करें अजया होते हैं मैं इतिवार उनाम जड़ीप है कि उसी त Eden सने कर लेक्न आपप घ्रीपाइशे अर भीगद कि देशिप लेंगे भाटाइविए जास या पैलेबल लीपन होता है इनके लगबुकत सब्सास भी ज्यादा वेराइटी इस अवेलिबल है पुरे वर्ल्ड में तो यह काफी एक पॉपुलर प्लांट है इंडो प्लांट है कि इनको जादा केवी ज़रत नहीं होदे एजी लिगू हो जाते हैं और वर्जादा पाने की ज़रत नहीं होदे और वा सब्सक्राइब के बारे में तो फर्स्ट प्लांट है मेरे लिस्ट में बायर फैलम जो की इंडिया में कॉमनली पत्रचटा के नाम सी जाना जाता है यह एक आइडियल होम डेकल प्लांट है क्यूंकि इसको की बिल्कुल भी जबरत नहीं होती और यह यूनिक और स्टाइलि कर्था नाम इसलिए है क्योंकि यह पत्री के लिए एंड़डेर्न के त्रीटमेंट के लिए और इसके इंडान प्लांट है यह यह चरहम घर जाती है तो जब बढ़ा हो Industries तो जो इसकी लीवस पे प्लांट बीबी ऊप्लांट बड्स अग जाते ए और जो जमीन पे गिटते हैं तब इस वा बीबी के थूरी इक नया प्लांट उक जाते। बात करें तो इसके पत्र शक्ता की एक लीफ चाहिएगी और उस लीफ को अगर आप स्वाइल में लग देंगे थोड़े दिनों तक तो उसमें से भी आपके रूट्स गूरून हो जाएगी और उसमें से भी आपके बड़ा प्लांट उग जाएगा उसमें थोड़ा टाइम ल और स्वाइल स्ट्रक्चर के बारे में तो वाट्रिंग साइकल ऐसी है कि आपको इसको और नहीं करना और वाटर से कोई सख्लिन प्लांट मर जाएगा तो इसको भी सेम आपको वाटर कम से कम करना है मिल्दब आप अगर इसको अंदे बॉटर करेंगे तब यह सस्टेन कर ल वो वेल ट्रेंट हो जाए मतलब आप पानी दाले तो पानी इसमें अटकना नहीं चाहिए आपका पानी जो पॉर्ट में है वो बहे जाना चाहिए तो नेक्स प्लांट है मेरे लिस्ट में क्रेशुला ओवाटा जिसे कॉमनली जेट प्लांट के नाम से जाना जाता है जगे अच्छे से सस्टेंग कर लेता है अगर आप क्रेशु लावाट या फिर जेट प्लांट को अगर आप इंडूस रखेंगे तो इनकी जो लीव्स है वो डाप हो जाएगी डार्क ग्रीन कलर में और अगर आप इनको आउडूस रखेंगे तो यह लाइट ही रहेगी तो में डाक इसली होती है क्योंकि इनको इतनी अप्रोप्रियेट और जो इनकी रिक्वायर्मेंट है से लाइट की वो फुल्फिल नहीं हो पाती है जेट प्लांट अगर आप इसको आप्डूस रखते हैं सॉयल में हो गयते हैं तो इसकी जो हाइट है वह थ्री टूफॉर फी इस लीव को आपको तोड़ने के बाद आपको सॉयल पर रख देनी होती है और सिर्फ पानी स्प्रे करना होता है थोड़ा सा पानी स्प्रे करिए एक दो दिनों में तो काफी टाइम बाद मतलब दूर से तीन महीनों बाद इसमें रूट होना शुरू हो जाएगी और यह ए इसके सॉयल कंपोजेशन के बारे में तो आपको एक ऐसा कंपोजेशन लेना है जो अगर आप पानी दाले तो इसी ली पानी बहे जाए मनला वेल ट्रिंट स्वल चीए तो आप इसके लिए गार्डन सॉयल भी यूज कर सकते हैं और गार्डन सॉयल को मिक्स कर लीजिए प्लांट मढ़ जाएगा रूट रॉट रॉटिंग के थरू तो इसको बहुत ही कम पानी चाहिए अगर आप टॉप लेयर जो आपने प्लांट हुगाया है इसके टॉप लेयर ऑफ सॉयल अगर सुकी है तभी आप पानी दाले लगभग पास से छे दिनों में आप पानी दा मिलती है वहाँ पर रखे तो यह काफी एजी ली और अच्छे से ग्रू हो पाएगा थर्ड प्लांट है मेरे लिस्ट में इफोर्ब्या में ली जैसे कामनली क्राउन आफ थांज भी कहते है क्योंकि इसमें बहुत सारे काटे होते है और इसकी जो स्टेम होती है और अगर आ प्लांट भी आते है इफोब्या मिली आफ एर क्राउन अफ फांट में काफी चारे रेड कलर के छोटे-छोटे फ्लावर भी आते है अब इस प्लांट को भी आउड दोस और इंडोस दोनों ही जगा सकते है यह इंडोस में भी अच्छा प्रपोगिट हो जाता है और आउड हो सकती है तो इसको आप 6-7 गंटे तक रहने दीजिए जिससे वह जो वाइट के लिक्विड हो सुख जाए और 6-7 गंटे बाद आप उसको वेल-ट्रेंज सॉयल या फिर सैंड में भी प्रपोगेट कर सकते है आइडियली प्रपोगेट करने के बाद एक से दू महीने और यह एक काफी बड़ा पौदा भी बन जाएगा आपको इक बात कर दियान रखना कि जो इसमें से लेटेक्स निकलेगा मतलब जो वाइट कला का लिक्विड निकलेगा स्टेम कटिंग के तुरू तो वाइट कला जो लेक्विड है लेटेक्स वह काफी पॉजनस भी होता आपको इस प्लांट को ओवर वाटर बिल्कुल भी नहीं करना है क्योंकि अगर जो अगर वाटर करेंगे तो इसके स्टेम बिलकुल गल जाएगी पानी के थूरू और यह प्लाइट नहीं हो पायागा एज लिए और इस प्लांट का बेस्ट पार्ट ये है कि इसकी जो फ्ल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना और आपने हमारा लास्ट वीडियो देखा है जो की तीन इजी टू प्रपोगेट प्लांच पर तो अगर नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक डिस्रिप्शन में दें दूंगा आप वह देख सकते हैं अब बारी है हमारे प्लांट केजों की है अलोवेरा जो इजी टू प्रोपोगेट भी है और जादा केर भी जबरत नहीं है और हमारे स्किन के लिए काफी अच्छा होता है अलोवेरा के काफी सारे मेंडिशनल फाइदे भी है जैसे हमारी इम्मुनिटी क्रूट में भी काम आता है और यह एक पर चार्ट से भी ज्यादा वेराइटी अवेलेवल हैं लेकिन सब 6 और 7 वेराइटी जी है जो मेंडिशनल प्रोपोज के लिए काम आ सकती है बागी सब वेराइटी यूजलेस है अलोवेरा को काफी सारे मेडिसन में भी यूज किया जाता है और यह काफी सारे बीमारियों तक ही आप स्टो करें क्यूंकि उसके बाद वो जो जल है उसकी जो नुट्रिशनल प्रोपर्टीज है वो खतम हो जाती है अब बात कहलेते हैं इसके प्रोपोगेशन के बारे में तो यह प्रोपोगेशन भी काफी एजी है सिंपली आपको एक लीफ तो नहीं होती एक बड होती है तो यह रेक्मेंडेट होता है कि इस प्लांट को आप अगर हिंडोज नहीं रखे आउट्डोज रखे या फिर एक ऐसी जगह रखे जहां पर काफी सारी लाइट आती हो और अगर आप इसको 2-3 गंटे के सनलाइट दे तो यह काफी अच्छे से इजी लीग हो जाता तो बस आज के वीडियो के लिए इतना ही अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए इस वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और थैंक्स पूर वाच्छेंग